हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद हैं मेरठ से किशन कुमार जी। किशन जी, आपका स्वागत, सवाल पूछिए।
मैम एक्चुअली मुझे ना 10 साल से एक प्रॉब्लम है कि मेरा ना एक कान में अगर मैं सांस फुला लेता हूँ, मतलब सांस रोक लेता हूँ तो एक कान से सुनने लगता है, और अगर नहीं रोकता हूँ तो मतलब वैसे नॉर्मल रहता हूँ तो लगता है कि 50% मुझे कान जो है ना कम सुन रहा है।
जी।
तो 10 साल पहले मैंने एक सरकारी अस्पताल में दिखाया था, काफ़ी बड़ा जो मेरठ का मेडिकल कॉलेज है।
किशन जी, आपकी उम्र कितनी है?
मैम 34 के आसपास।
Okay, doctor Taneja.
Actually जो हमारा जो मध्य भाग है कान का, जैसे हम मिडिल ईयर कहते हैं, उसका कनेक्शन एक ट्यूब होती है जिसको हम यूस्टेशियन ट्यूब कहते हैं, उसके थ्रू गले से होता है। उसका काम यह है कि कान के अंदर का जो प्रेशर है उसको एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर ले आना। अगर वो बराबर रहेगा तो वो आवाज़ को अच्छी तरह से कंडक्ट कर पाएगा कॉक्लिया को। अगर वहाँ पे प्रेशर नेगेटिव हो जाएगा तो उसकी वजह से क्या होगा कि उसका कंडक्शन उतना अच्छा नहीं होगा। अच्छा ना होने की वजह से उसको सुनने में दिक्कत आएगी।
जी।
और दूसरा कारण ये हो सकता है कि वो ट्यूब पैचुलस हो, यानी कि वो ज़्यादा खुली हुई हो, तो उसकी वजह से जो वो सांस लेता है वो एयर का जो फ्लो होता है वो फ्लो उसके ऊपर भी इफेक्ट डालता है मिडिल ईयर के ऊपर, क्योंकि वहाँ एक्सचेंज डायरेक्ट बना हुआ है। क्योंकि नॉर्मली ये ट्यूब बंद रहती है, बीच बीच में खुलती है फिर बंद हो जाती है। लेकिन अगर ये परमानेंट खुली रहेगी, जो आप सांस ले रहे हैं वो हवा वहाँ से पास होगी तो वो आवाज़ आपको कान में महसूस होगी। उस महसूस होने की वजह से आपको जो बात कर रहे हैं उसमें सुनने में दिक्कत आएगी। उस समय अगर आप सांस रोक लेते हैं तो वो डिस्टर्बेंस कम हो जाता है, आपकी हियरिंग इंप्रूव कर जाती है।
तो क्या करना चाहिए इन्हें डॉक्टर तनेजा?
इनको ENT specialist को कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि वो अंदर नेजोफेरिंक्स जिसे हम कहते हैं, वहाँ पे ये ट्यूब खुलती है, वहाँ पे एंडोस्कोपी करके देख सकते हैं क्या प्रॉब्लम है और जांचें करा सकते हैं उस ट्यूब के लिए कि उसमें कोई समस्या है, उसको जो है सॉल्व किया जा सकता है।
जी, और इस जानकारी के बाद फिलहाल Total Health में समय है सेगमेंट हेल्थ पहेली का। एपिसोड नंबर 486 का सवाल था कि लड़कियों में सर्वाधिक ऊंचाई यानी मैक्सिमम हाइट किस उम्र में बढ़ती है। तीन ऑप्शंस थे आपके पास। सही जवाब है ऑप्शन ए, 14 वर्ष में बढ़ती है लड़कियों में अधिकतम ऊंचाई। कौन बने हैं इस पहेली के लकी विजेता ये भी जानेंगे, लेकिन उससे पहले देखते हैं क्या सवाल है आज की हेल्थ पहेली में। आपको बताना है कि बच्चे में बहरेपन का शक होने पर क्या करना चाहिए। ऑप्शन ए, कान में ईयर ड्रॉप डालनी चाहिए। ऑप्शन बी, ENT specialist को तुरंत दिखाना चाहिए, या फिर ऑप्शन सी, बच्चे की उम्र बढ़ने का इंतजार करना चाहिए। आप अपने जवाब हमें 27 जुलाई तक भेज सकते हैं। हमारा पता है Total Health DD News, room number 228, tower B, Doordarshan Bhavan, Mandi House, Copernicus Marg, New Delhi 110001, या ईमेल कर सकते हैं totalhealthddnews@gmail.com पर।
तो आप भी इस पहेली का सही जवाब भेजकर शामिल हो सकते हैं हमारे हेल्थ क्विज कॉन्टेस्ट में। और कौन बने हैं एपिसोड नंबर 486 के लकी विनर, ये हम जानते हैं डॉक्टर तनेजा से, जिनके सामने मौजूद हैं सारी करेक्ट एंट्रीज। डॉक्टर तनेजा, आपसे रिक्वेस्ट कि आप बताएं कि आज के लकी विनर कौन है।
आज के लकी विनर हैं अंतरिक्ष जैन, इंदौर से।
अंतरिक्ष जैन, आपको बहुत बधाई। और अब हम शुरू कर रहे हैं रैपिड फायर। डॉक्टर हंस आपसे शुरू कर रहे हैं। पहला सवाल आपको, बहरापन या बधिरता का अर्थ है बिल्कुल सुनाई न देना, सही है गलत है?
बिल्कुल ठीक है।
जी।
डॉक्टर तनेजा, बहरापन यानी डेफनेस सिर्फ जन्मजात ही हो सकती है।
नहीं, ये बाद में भी हो सकती है।
डॉक्टर सुनीता, सुनने और बोलने में कोई संबंध नहीं है।
इसमें बिल्कुल संबंध है, जैसा सुनते हैं हम वैसा ही बोलते हैं।
डॉक्टर हंस, उम्र बढ़ने के साथ सुनने में कमी आना सामान्य बात है, बीमारी नहीं, इलाज नहीं करवाना चाहिए।
एक उम्र के बाद अगर वही चीज़ जल्दी आ जाए तो फिर ख़राब है।
जी। डॉक्टर तनेजा, बहरेपन के कई कारण हैं, जैसे चोट लगना, बीमारी या कोई संक्रमण यानी इन्फेक्शन।
बिल्कुल सही बात है।
डॉक्टर सुनीता, कान में वैक्स, इन्फेक्शन या कुछ चले जाने से अस्थायी बहरापन यानी टेम्परेरी डेफनेस हो सकती है।
हो सकती है,
डॉक्टर हंस, अगर माता पिता को कम सुनाई देने की समस्या हो तो बच्चों में भी ये समस्या होने की आशंका बढ़ जाती है।
बिल्कुल ठीक कहा।
डॉक्टर तनेजा, कान में अगर बार बार दर्द हो, लंबे समय तक चले तो उससे कोई नुकसान नहीं होगा।
नहीं, ये गलत है, उसकी जांच करानी चाहिए।
डॉक्टर सुनीता, बच्चा अगर स्पष्ट न बोले या देर से बोले तो उसे सुनने की समस्या हो सकती है।
बिल्कुल हो सकती है। तो जो भी हमारे पास ऐसे केसेस आते हैं जिनको बोलने में प्रॉब्लम है, हम उनका हियरिंग टेस्ट ज़रूर करते हैं।
जी।
जी।
डॉक्टर हंस, कान में मैल या दर्द हो तो गुनगुना तेल डालने से बहुत फायदा होगा।
डालना नहीं चाहिए, क्योंकि हमारे पास ऐसे ड्रॉप्स हैं, साइंटिफिक ड्रॉप्स हैं, तो वो डालने चाहिए।
जी।
डॉक्टर तनेजा, बच्चों में सुनने की समस्या का इलाज 14 साल की उम्र के बाद करना चाहिए, क्योंकि तब जाकर कान पूरा डेवलप हो चुका होता है।
नहीं, ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि ब्रेन की प्लास्टिसिटी ख़त्म हो चुकी होती है और उसके बाद वो हियरिंग का पार्ट जो है उतना डेवलप नहीं हो पाता।
डॉक्टर सुनीता, हियरिंग एड्स के साथ बच्चों को स्पीच थेरेपी देना भी उतना ही ज़रूरी होता है।
बिल्कुल ठीक है।
डॉक्टर हंस, कॉक्लियर इम्प्लांट है क्या?
कॉक्लियर इम्प्लांट या बायोनिक ईयर हम कहते हैं, इसके दो भाग हैं। एक जो हम अंदर सर्जिकली इम्प्लांट कर देते हैं और एक बाहर रहता है जिसको स्पीच प्रोसेसर कहते हैं, जिसमें माइक्रोफोन होता है, बैटरी होती है और ये आवाज़ को पकड़ के अंदर वाले को देता है, अंदर वाला उसको बिजली में तब्दील करके सीधा नस को दे देता है। तो हम कॉक्लियर इम्प्लांट से सीधा नर्व स्टिमुलेशन कर रहे हैं और पूरे कान के तीनों भागों को बाईपास कर रहे हैं।
जी।
जी। डॉक्टर तनेजा, कॉक्लियर इम्प्लांट किस में फ़ायदेमंद होगा?
ये basically sensory type of deafness में फ़ायदेमंद होगा।
जी।
जी। सुनीता जी, cochlear implant के बाद सिर्फ बच्चों को स्पीच थेरेपी की जरूरत पड़ती है, बड़ों को नहीं?
बड़ों को भी पड़ती है अगर उन्होंने पहले आवाज़ें नहीं सुनी और बोली नहीं।
जी। डॉक्टर हंस, cochlear implant की सुविधा कहाँ कहाँ उपलब्ध है?
अब तो हमारे देश में बहुत जगह हो रहा है कॉकलियर इम्प्लांट्स, तो सरकारी अस्पतालों में भी हो रहा है, प्राइवेट में भी हो रहा है, बहुत जगहों पर हो रहा है।
डॉक्टर तनेजा, cochlear implant एक सस्ता उपाय है?
नहीं, ये एक महंगा उपाय है इस समय।
जी।
डॉक्टर सुनीता, स्पीच थेरेपी कहाँ करवाई जाती है?
स्पीच थेरेपी के लिए हमारे पास रूम्स होते हैं, क्वाइट एनवायरनमेंट में कराते हैं और जिसमें मदर को इन्वॉल्व ज़रूर करते हैं।
जी।
डॉक्टर हंस, लगातार शोर भरे माहौल में रहने से बहरेपन की समस्या हो सकती है?
बिल्कुल, हेयर सेल्स डैमेज हो जाते हैं जो रीजनरेट नहीं होते।
डॉक्टर तनेजा, हेडफोन्स से तेज आवाज़ में अगर संगीत सुना जाए देर तक तो ऊंचा सुनाई देने लगता है।
बिल्कुल सुनाई देना पड़ता
सुनीता जी, स्पीच थेरेपी के लिए हमेशा विशेषज्ञ के पास जाना पड़ता है, ये घर पर नहीं हो सकता?
इसके लिए क्या है, विशेषज्ञ के पास आएंगी तो वो मदर को गाइड कर सकती है, उसके बाद वो घर पे फॉलोअप कर सकते हैं।
अच्छा।
डॉक्टर हंस, कानों की जांच कब करवानी चाहिए?
जब भी आपको प्रॉब्लम हो, कान में दर्द हो, कान बहता हो, कान सुनता कम हो, जब भी कान की प्रॉब्लम हो, इमीडिएटली आपको कान नाक गला विशेषज्ञ के पास आना चाहिए।
जी। डॉक्टर तनेजा, कि नहीं ये जांच जल्दी जल्दी करवानी चाहिए?
है। ये जांच उनको जल्दी करानी, जिनमें प्रोग्रेसिव हियरिंग लॉस है उनको जल्दी करानी चाहिए, या जिन्होंने कोई ऐसी मेडिसिन ले रहे हैं जिनका साइड इफ़ेक्ट ईयर पे होता है उनको जल्दी करानी चाहिए।
जी।
डॉक्टर सुनीता, स्पीच थेरेपी की जो प्रक्रिया है वो कितने समय तक चलती है?
That depends on the age of the child. अगर छोटा बच्चा है तो उसके लिए कम देर चाहिए और बड़ा है तो हमें 2 से 3 साल भी ज़रूरत पड़ सकती है।
जी। डॉक्टर हंस, cochlear implant कितनी तरह के होते हैं, उनके टाइप्स कितने होते हैं?
बेसिक उसका जो वर्किंग है वो सेम होता है सब में, बट जैसे मैंने आपको बताया 4 तरह के हैं, ऑस्ट्रेलियन है, ऑस्ट्रियन है, फ्रेंच है और अमेरिकन है।
अच्छा। जी। जी।
जी। डॉक्टर तनेजा, cochlear implant कितनी बार करना पड़ सकता है?
ये इसकी जो लाइफ है बहुत ज़्यादा है, 10 साल की तो कंपनी ही वारंटी देती है, लेकिन यूजुअली जो है ये काफ़ी लंबे समय तक काम करते हैं।
जी।
एक अच्छे स्पीच थेरेपिस्ट को कैसे चुना जाए सुनीता जी?
कैसे?
चुना जाए, how to select a speech therapist?
अच्छा, इसके लिए क्या है कि ENTs के पास जा सकते हैं, पीडियाट्रिशियंस के पास जा सकते हैं।
अच्छा।
जनरली ये लोग गाइड कर सकते हैं कहाँ सेंटर पे आना है।
जी।
डॉक्टर हंस, cochlear implant लगा हो तो व्यक्ति की MRI नहीं हो सकती।
बिल्कुल ठीक है।
जी। डॉक्टर तनेजा, cochlear implant को कुछ साल बाद बदलवाने की जरूरत पड़ती है?
प्राय नहीं पड़ती।
अच्छा।
डॉक्टर सुनीता, स्पीच थेरेपिस्ट के साथ बधिरपन में साइन लैंग्वेज भी सीखनी ज़रूरी होती है
कुछ कुछ केसेस में,
आखिरी राउंड बहुत जल्दी से, ठीक से सुनाई देता रहे इसके क्या तरीके हैं डॉक्टर हंस?
ज़्यादा शोर में ना जाएं, डिस्कोज में ना जाएं, कान में ये हर वक्त ईयरफोन्स लगा के ना रखें। अगर इवन जब डॉक्टर स्टेथोस्कोप लगाते हैं तो उनको दिखाते रहना चाहिए कि वैक्स जो है पीछे की तरफ धकेली ना जा रही हो, और ये सब चीज़ होते रहना चाहिए।
जी। डॉक्टर तनेजा, कानों के लिए सबसे बड़ा खतरा क्या है?
कानों के लिए सबसे बड़ा खतरा लाउड म्यूज़िक है।
जी सुनीता जी, आखिरी सवाल आपको, बोलने के सभी दोष वाक चिकित्सा यानी स्पीच थेरेपी से दूर किए जा सकते हैं?
ऑलमोस्ट सारे।
ऑलमोस्ट सारे।
इस तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद देना चाहेंगे doctor Sunita, doctor Taneja, doctor Hans, आप सभी का। और विस्तार से हमारे विशेषज्ञ ने बताया है जो छोटी छोटी बातें लगती हैं देखने में लेकिन महत्वपूर्ण भी हैं, और साथ ही बहुत ज़रूरत है छोटी छोटी बातों का ध्यान रखने की, जैसे आप अपने कान खुद साफ ना करें, तीली ना डालें, और ऐसी बहुत सी बातें हैं जिनका अगर ध्यान रखा जाए तो न सिर्फ आप बहरेपन की समस्या से बचाव कर सकते हैं, बाकी अपनी सुनने की शक्ति को भी बरकरार रख सकते हैं।
और उम्मीद है हमारी ये तमाम बातें जो विशेषज्ञों के जरिए आप तक पहुंची हैं आपने बहुत ध्यान से सुनी होंगी। और आपको हम ये ज़रूर कहना चाहेंगे कि जितने भी ईमेल्स आपके आए हैं वो हम विशेषज्ञों को भिजवा रहे हैं। बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम देखने के लिए। अगले सप्ताह जब मैं और किरण लौटेंगे Total Health में तो हम बात करेंगे एक और महत्वपूर्ण विषय पर। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।